मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Kavita's Creativity को और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाएँ।
Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ फिर से लेके आ गई हूँ बहुत ही ज़्यादा इजी सिंपल क्विक सी रेसिपी जो कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बनाना भी बहुत आसान है। बहुत ज़्यादा INGREDIENTS भी नहीं लगते। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ khandvi ki recipe, जिसे बनाना बहुत आसान है। gujarati recipe है, सबको बहुत टेस्टी लगती है, यमी लगती है, ऑयल फ्री होती है, बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं होती, हेल्दी होती है, टेस्टी होती है। तो चलो फिर देर किस बात की, khandvi बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो देख लेते हैं। तो khandvi के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है जिसमें मैं ऐड करी हूँ एक कटोरी besan। तो यहाँ पे मैंने लगभग ये एक कटोरी besan लिया है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब मैं इसमें जितना मैंने besan लिया है उतना ही मैं इसमें ऐड करी हूँ dahi। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश curd लिया है, जितना हमने besan लिया यानी एक कटोरी, उतना ही मैंने इसमें dahi ऐड किया और इससे मैं लगभग 20 से 25 पीस khandvi के बना लेती हूँ। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसे बढ़ा सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो कप पानी। तो जितना जिस कटोरी से मैंने और INGREDIENTS को मेज़र किया था उसी से मैंने दो कटोरी पानी इसमें ऐड किया है। और अब बस इसके बाद इसमें जाएगा नमक। तो यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया और अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने नमक और हल्दी ऐड कर दी है। आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट भी मिला सकते हैं, पर मैं इसे ऐसे ही पसंद करती हूँ। तो बस इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर देना और इसका एक घोल तैयार कर लेना है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। और अब हमने क-, एक गैस पे एक पैन रखा है जिसे हमने लो फ्लेम पे रखा है और मैंने इस मिक्सचर को छान लिया है ताकि कोई भी लम्ब्स ना रहें। और बस अब हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे चलाते रहना है। इसको आपको याद रखना है कि आपको बिल्कुल इसे चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, अदरवाइज़ इसमें क्या होगा, गुठलियाँ पड़ने लगेंगी। तो धीरे-धीरे आप देखेंगे कि आपका ये मिक्सचर जो है गाढ़ा होने लगेगा। जैसे कि ये देखिए ये थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है। तो आप देखिए जब तक ये रनी रहेगा तब तक, अ, नहीं होगा और धीरे-धीरे ये और थोड़ा सा सॉलिड होता जाएगा, यानी कि और थोड़ा सा हैवी होता जाएगा इसका जो टेक्सचर है। और देखेंगे कि आप तलों को भी छोड़ने लगेगा। तो इस तरीके से आपको इसे इकट्ठे करते जाना है। तो अब मैं एक प्लेट को मैंने ग्रीस कर दिया है उल्टे प्लेट पे। आप चाहें तो अपनी किचन के काउंटर पे भी ये कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने oil से इसे ग्रीस कर दिया है और एक बार फिर से मैंने khandvi के मिक्सचर को चला दिया है। आप इसे पोर करेंगे तो ये बिल्कुल भी पोर नहीं होगा, इसका मतलब ये बिल्कुल तैयार है। इस पूरी प्रोसेस को करने में लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट लगते हैं बस। अब ये खान-, khandvi का मिक्सचर जो मेरा तैयार हो गया है, इसे मैंने इस तरीके से स्प्रेड कर दिया है उस प्लेट पे जिसे मैंने ग्रीस करके रखा था। तो अच्छे से आपने स्प्रेड कर देना है इवनली और इसको मैंने ठंडा होने के लिए रख देना है, आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़के के लिए यहाँ पे मैंने एक तड़का पैन में रिफाइंड oil लिया है लगभग दो चम्मच।
और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच राई या सरसों। तो यहाँ पे मैंने सरसों जैसे ही मेरे स्प्लैटर होने लगेंगे उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी ग्रीन चिलीज़। तो यहाँ पे मैंने एक ग्रीन चिली ऐड कर दिया जिसे मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नारियल। तो यहाँ पे मैंने नारियल को कद्दूकस कर लिया है, ये हमारा फ्रेश नारियल है जिसे मैंने कद्दूकस करके ऐड किया। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच चीनी ऐड कर दिया ताकि थोड़ा सा मीठा स्वाद आ पाए उसमें खांडवी में। और इन सारी चीज़ों को मुझे अच्छे से मिक्स कर देना है। बस दो मिनट के लिए मेरे को इसको लो फ्लेम पे मिक्स करना है और ये खांडवी का स्प्रेड तैयार है। तो 10 मिनट बाद खांडवी जो है उस इस मिक्सचर को मैंने खांडवी के ऊपर स्प्रेड कर दिया जो हमने बेस लगाया था। और उसे अच्छे से स्प्रिंकल करने के बाद मैं आप यहाँ पे कट्स लगा रही हूँ खांडवी के। सो 10 से 15 मिनट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए और उसके बाद इसके रोल्स बना लीजिए। बहुत इजीली देखिए आप हटने लगेगी क्योंकि आपने ऑयल लगाया था नीचे। और आपको बस इसी तरीके से इसे रोल रोल करना है, गोल गोल घुमाते जाना है और आपका खांडवी जो है वो स्टफ्ड खांडवी बनके तैयार है। अगर आप स्टफिंग नहीं भी करना चाहते तो आप ऐसे ही इसे रोल्स कर सकते हैं और ऊपर से तड़का डाल सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारा खांडवी का पीस बनके तैयार है। तो इसी तरीके से मेरे सारे पीस निकल गए थे। तो इसमें से ये बहुत, अब मेरे को बस इसे गार्निश करना है। तो गार्निश करने के लिए जो तड़का मैंने बनाया था नारियल का और हरी मिर्च का, वो मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है। तो ये मेरी खांडवी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी लग रही है बहुत दिखने में और बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है और झटपट से तैयार हो जाती है। आधे घंटे में ये रेसिपी तैयार हो जाती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। आने वाले टाइम में मैं आपके साथ और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आने वाली हूँ। तो तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और Kavita's Creativity को देखते रहिए। Thank you.